कि हेलो गाइज वेल्कम बैक तो आपका अपना चैनल शेपर एडूकेशन मैं आपका दोस्ता आपका मेंटर और हम यहां आ रहे हैं कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ने विडियो लेके और खुशी की बाद मजी की बात यह कि सर अपकी बार मुझे आप लोग का बहुत-ब प्रेजिस मिलती है यूट्यूब पर सर यही एक मोटिवेशन है बाकी आफ्लाइन क्लास में टेक्रीट अमांट फीस फॉर दूइंग देस सर्विस यूट्यूब पर हमको पैसा ले देने सर हम फ्री में बढ़ाते हैं और आपके कॉमेंट्स ही हमारे लिए बहुत बड़ी है और मज़े से लोगों को बताईएगा चोटा सा टागेट एक चोटा सा सपना है जो मैंने अपी शौट टर्म के लिए देखा है कि हमारी जो फंद्रा सो मेंबर्स की फामिली है इसको मुझे अब दूजार मेंबर्स की करना राइट विफोर दिवाली करेंगे तो करेंगे से लगे रहेंगे और कुछ भी करके हम इसको और एक्सपैंड करेंगे चलिए आते हम आज के हमारे आज की काम पर आज हम लोग सीखने वाले 11 सैने गुजरात बोड के स्टेटिस्टिक्स का एक और नया चाप्टर सुर ओनेसली यह चैप्टर बहुत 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 अच्छ अब यह चैप्टर समझ में नहीं आने के दो कारण है पहला आप लोगों ने चैप्टर नंबर थर्ड नहीं किया होगा दैती सेंट्रल टेंडेंसी आप सिद्धा उठके चैप्टर नंबर फोर्स पर आ जाओगे तो सर आपको यह समझ में नहीं आएगा तो अगर आप चा चैप्टर की हेल्प चाहिए कि खाली एक टॉपिक इस कॉट आए बाकि फोर्स चैप्टर से इंडिपेंडेंट रहे ठीक है चलिए चालू करेंगे थोड़ा साज मेरा घला खराब है मैं दो दिल से थोड़ा फीवर में था सो शायद अगर आपको आवाज क्लियर नहीं सब्सक्राइब इस पोजिन के अंदर बेजिकली पहले समझते इस पोजिन का मीनिंग क्या होता है तो इस पर्जिन इस पर्टिकुलर मैजर विशोष हाव दा अब्जवेशन अफ देटा आर स्कैटर्ड फ्रम बैजर आवरेज हमारे नॉमल एवरेज से हमारे जो एवरेज मतलब हमारा जो मीन में से हमारे observation हमारे देटा कितने धूर है कितने पहले वैं कितने विखरे वह बताने का काफ ता है सबसे पहला होता है रेज वेरीमे इसमें कोई पूराने चैपर का रीज नहीं में चाहिए डिभी है next transition इस में इसंने अटमलि फ्री पूछेंगे ही पूछेंगे राइट सबसे पहले टॉपिक के साथ में हमारे पहले टॉपिक का नाव में रेंज तॉपिक खतम हो जाता है फिर भी जैसे कि मेरी आदाते में दू-3 सम करवाता है हूं कि आपको मेरे वीडियो के बाद में और कुछ भी पढ़ना नहीं पड़े सबसे आपको इतना क्लियर कर दूगा सबसे चाप्र की टाने राइट सबसे टोटने के डिफरेंस पर इस पर्ट बिखिए उल अगया जाता है रांगे बढ़ेंगे अब रेंगे का फॉर्मिला क्या होता है रेंग किसे साल नहीं देस्ट के माइनस XL वेल XH denotes highest observation XL denotes lowest observation XL का मतलब क्यों अब भया highest observation और XL का मतलब हो गया lowest observation तो XH XL simple आपको उसके बाद में निकारना पड़ेगा coefficient of range जिसको कभी-कभा relative of range भी कहा जाता है जिसका formula रहेगा XH minus XL upon XH plus XL these are two basic simple formulas of range इन formulas के साथ में से रेंज खतम हो जाता है रेंज में आपको और कुछ भी नहीं करना है रेंज डन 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 हो गया है आपका राइड आगे बढ़ेंगे कुछ सम्स के साथ में चलिए मैं आपको कुछ सम्स कराऊंगा कर आपको कहा ता मेरी आदत है कुछ क्वेश्शन सौल कर वाने के साड़िए इन फर्स वन इलस्ट्रेशन नवर ना को कुछ नहीं करने को कहा गया है आपको कहा गया बजागी वन डेटा गरेंज निका लो और को इपिशन ऑ रेंज निका लो चलिये सर हमें पता है रेंज क यह हाई सिसाफ अनिकाल अब हमारा काम यह कोईफिशेंट ओफ रेंज का फोरमिला क्या होगा सर दिश एटकों गरी सेट Quick माईन्स एकस peak में अप उने अपन देता हो और एक्सेच प्लस एक्सल मतलब हो गया और इसको सॉल्फ करेंगे तो आएगा 75 डिवाइड बाइए 111 और सॉल्फ करने पर आपका आनसर आने वाला बागे अगर मैं आपकी स्कूल टीचर हो तो मैं यह क्वेशन नहीं पूछोंगा यह बच्चा नहीं पूछोंगा मैं राइड चलिए नेक्स इलस्ट्रेशन पाएंगे इस इलस्ट्रेशन नबर सेकेंड हर तरह के क्वेशन करेंगे जो पहले की आदव डेटा है अब हम जो क अब्सेवेशन है 3500 सो आपका अशर हो जाएगा 12000 माइनस पैटीसो सो आपका अशर आजाएगा 8500 के अंदर हमें फ्रिक्वेंसी के कुछ भी मतलब नहीं होता है हमें अब्सेवेशन देखना है जो हाइस्ट अब्सेवेशन को आपका अशर आगया सेम वे कोईफिशन ओफ और च्छ्याशन देखनें सेम फॉर्मिला एक्सवेश माइनस एक्सल अपन एक्सख प्लस एक्सल एक्स एक्सट था 12500 माइनस एक्सल पैठीस सो अगे नीचे 12500 प्लस पैठीस सो दोनों को सुल्फ करेंगे आपका अंसर आजाएगा 0.55 यहाउस यह च्याल्कुलेटर स्यों have common sense come on go and solve it out don't wait for me to solve मेरा 12th हो गया है आपका बाकी है आप मेरे लिए नहीं रूपना चाहिए आपको कुद को सॉल्फ करना चाहिए और मैं ओनेसल एक बात बदाता हूं स्टेर्ट एक ऐसा सब्देट इस नॉट टाइम टीचर तो महीं यह बाते कह रहा हूं अगर 95 से कम आये तो सर वह आपके लिए एक काली नहीं आना चाहिए इससे बेरी इजी मिनिममम 95 माक्सिमम दो सो होता ही है आना ही चाहिए राइट इस इस वेरी इंपोर्टन टॉपिक रेंज इलस्टेशन अबर सेकेंड ने खतम किया है आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स टॉपिक पे यहां पर आ जाता है क्लासस वाला करना वापस है वही है सर मज़े वाली बात है देस इस रेंज और हमें निकालना रिलेटिव रेंज डैट इस कोई फीशेंट और चले स्टार्ट करेंगे रेंज का हमारा फॉर्मिला क्या होत चलेगा इसमें कुछ स्कूल अलग तरीके से कराती है कुछ स्कूल चाहेगे कि बहुत पहले इन क्लास का मिड़ वैल्यू निकालो वी चलेगा और हम चाहें डिरेक्ली हाइस लोगेस क्लास को माइनस करेंगे तो भी चलता है दोनों मेठड करेक्ट है अंसर दोनों में यह अगें दा सेम फ़र्मिला एक्सेच माइनस एक्सेट अपन एक्सेट प्लस एक्सेट माइनस एक्सेट 25 वा गया एक्सेट में 35 डिवाय अच्ट प्लस 10 करना है दिस 25 डिवायट बैफ 45 यो आंसर बी 0.56 और इसके साथ आपका चाहतर का एक टॉपिक इस रेंज कहतम हो ग किया है वो भी कुल कितने मिनिट हो गए वह या हमें । 10 मिनिट में है मीनिट में । स्टैस्टिक्स का एक चैटर कर दिया वह भी आराम से हमें किया है बच्चा लोग अगर मज़ा आए तो फ्यार बाठते रहना कॉमें अपनी फीसे करते है रहा ना सर टाइम पर पीस आनी चाहिए पीस में डिले नहीं चलेगा राइट येस आपका यूटीब पे एक ही फीसे सर कॉमें पता चलना चाहिए कि हमें कुछ लोग पढ़ रहे हैं हमें कुछ सुन रहे हैं कुछ लोग हमसे प्यार कर रहे हैं कुछ लोग हमसे तकलीफ हो तो भी कोई टेशन नहीं है सर दुनिया में नुवन इस परफिट भी आपको कोई दिकत हो कोई परेशान हो आराम से कॉमेंट सेक्शन में लिखिए आराम से घर बैठ के एक साथ कीजिए अगर आपको कॉटाइल निकालना आता हो तो ही आपको कॉटाइल निकालना नहीं आता है मेरे पुराने वीडियो में चाहिए पहले कॉटाइल निकालना सीखिए फिर आप यहां आए तो ही आप कॉटाइल डिवेशन को हम शॉट में बोलेंगे क्यू डी क्या बोलने वाले राइड इसके भी तीन सम्स करेंगे हम लोग जहां पर एक होगा सम्स अंग्रूप डेटा का एक होगा डिस्क्रीट का एक होगा कंटिनियूर्स का और बोलो तरह राड़ा चैप्टर खतम करेंगे ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं बिना जादा टाइम वेस्किए इलस्ट्र इलस्ट्रेशन आपके सामने प्रगट हो चुका है इलस्ट्रेशन आपको कुछ गिवन इंफोमेशन है मैंने कहा तो मीडियन कॉटाइल डेसाइल और परसेंटाइल यह जहां भी दिखें दो शब्न मेंशा याद रखनेंगा पहला अरेंज दूसरा सी एपाई इन इसकेस कि एफाइज नट पॉसिबल इकास दोंट आफ रिक्वेंसी अरेंज करना पॉसिबले तो हमारा सबसे पहला काम होगा इस क्वेशन को अरेंज करेंगे चले मैं यहीं पर एंच करता हूं 5 8 10 12 19 20 24 25 30 35 ठीक है गाई हम लोगों ने कर दिया यहां पर खुदको अरेंज हमारा अरेंचमेंट यहां सामने सबको दिख रहा है इस इस अरेंजड इन असेंडिंग और रेंट डिसेंडिंग करने की क्रीटिविटी मत करना असेंडिंग और ठीक है चलिए अब हमारा काम रहेगा हमें निकालना है कॉटल डिवेशन जिसका फॉमिला होता क्यू थी माइनस क् देट इस एन फ्लस वन डिवाइड बाइ फोर्थ ऑब्जेवेशन ठीक है बैया ंफ़स वन डिवार बाइ फोघए बैए साल रहुप करेंगे इसको एन कितना या पे किनो तो n हो रहा है यहां पर लॉद Л.9 त हैं 2.75 कैसे निकाल दे बच्छा लोग आपको आता है 2.75 निकालना that is second observation plus 0.75 of third minus second ठीक है भाईया second observation क्या है मेरा 8 है plus 0.75 of third क्या है 10 minus 8 that is 8 plus 0.75 of 2 that is 8 plus 1.5 my answer is 9.5 this is my q1 मेरा q1 क्या आ गया भाईया मेरा q1 आ जाता है 9.5 बहुत इसी तरीके से मैंने q1 निकाल दिया है same way मैं निकालोंगा q3 q3 का भी same formula that is 3 and plus 1 by 4th observation and plus 1 by 4 हमने निकाला था 2.75 आया तो यहां कर देंगे 3 into 2.75 observation solve करेंगे इसको तो 3 into 2.75 कितना हो जाता है that is 8.25 observation उसको solve करना आपको आता है that is 8 observation plus 0.25 of 9 बाद सब्सक्राइब करेंगे हम तो जाएगा 25 प्लस 0.25 तो यहार आंसर इस 26.25 और इसके साथ साथ आपका Q3 भी मिल गया है सब honestly some खतम हो गया है अगर आपको Q3 पता है अगर Q1 पता है आपका honestly some खतम है मैं इसी पेच पर करता हूं मेरे पास अगला पेच है खाली फिर भी मैं इसी मैं करता हूं जिससे आपको पन्ने घुमाना ना पड़े पहले हम निकालेंगे जिसका का फॉर्मिला होता है Q3 माइनस Q1 divided by 2 पचालोग आप खिचडी मत करना आप एक्जाम में आराम से पीजिस यूज करना मैं नहीं कर रहा हूं जिससे मैं चाहता हो कि आप कोई की सिंगल पेच पे सब कुछ दिख चाहिए Q3 कितना है भाया 26.25 Q1 कितना है 9.5 divided by 2 solve करेंगे तो आएगा 8.38 this is my QD खतम हमारा QD आ गया 8.38 that's it यहां पर हमारा QD खतम हो गया है अब हमें निकालना है coefficient of QD जिसका formula होता है Q3 minus Q1 upon Q3 plus Q1 Q3 कितना है भाया 26.25 minus Q1 9.5 upon Q3 वापस से कितना है 26.25 plus Q1 that is 9.5 अगर आप इसको solve करोगे आपको आंसर भी लगा 0.47 आप लोग कर लेना आप समझदार हो आपके पास calculator है सर आपको कुछ नहीं चाहिए राइड चलिए तो इसके साथ-साथ आपका एक illustration पूरा आपको नहीं आएगा आपके लिए पूरा चैप्टर बहुत easy हो जाता है बहुत सिंपल हो जाता है आपके लिए बना है आराम से लिखते रही है तब तक के लिए फिलाल मैं आगे बढ़ूँगा मेरे next illustration पे और मेरा next illustration रहेगा that is all about discrete series अब हमारा next illustration illustration इल्स्ट्रीशन नुबर 6 जहां पर हम discrete series करने वाले हैं यह आप मैंने थोड़े से पहले से मैंनत कर रखी है हमें question में x दिया हुआ है मैंने copy कर दिया हमें question में y दिया है मैंने वह पहले से लिख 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 लिए और इस y की use से मैंने यह पाई भी पहले से निकाल दिया है जो आपको निकालना आता है पहले 3 then 3 plus 12 15 15 plus 18 33 33 plus 12 45 45 plus 5 50 ठीक है काम थोड़ा शॉट हो जाएगा इसलिए किया है मैंने चलिए formula button करेंगे Q1 निकालना हो तो formula होता है n plus 1 by 4th observation and कितना है भाईया 50 50 plus 1 divided by 4th observation that is 51 divided by 4 and 51 divided by 4 कितना हो जाएगा that is 12.75 12.75th observation इन दोनों के बीच में आ रहा है so यह हो जाता है मेरा Q1 so my Q1 is 4 right अब आते हैं Q2 पे Q2 होता है 3 and plus 1 by 4th observation तो 350 plus 1 by 4th observation that is 3 12.75 3 को 12.75 से multiply करोगे तो आपका answer आएगा 38.25th observation 38.25 इन दोनों के बीच में आ रहा है so this becomes your Q3 sorry Q3 सो आपका Q3 हो जाता है एक वासत मैंने कहा था Q1 Q3 निकल गया मतलब बोलो तारा राता अब आराम करो चलिए आराम से solve करेंगे हमें निकालना है सबसे पहले कॉटल डिविशन जिसका formula होता है Q3 माइनस Q1 divided by 2 Q3 हो गया मेरे पास 38.25 Q1 हो गया मेरे पास 12.75 divided by 2 करना है so मेरा answer यहां sorry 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 Q3 है मेरा 8 और Q1 है मेरा 4 divided by 2 that is 4 divided by 2 your answer is 2 तो मेरा QD आ गया है 2 और वैसे ही coefficient of QD अगर अब निकालेंगे तो हो जाता है Q3 Q3 माइनस Q1 अपान Q3 प्लस Q1 that is 8 माइनस 4 8 प्लस 4 सॉल्फ करने पहां से राज़ागा 0.3333333333 डन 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 हो गया बैठे बैठे मजाक मजाक में मैंने आपका कॉटल डिविशन का सिकिन सम्भी कर दिया है जहां अब आएगा फाइनल भाड़ी बढ़कम वाला जहां पर अने वाले सब्सक्राइब बहुत ना नियाद आती है क्योंकि इसमें महनत बहुत महनत होता बहुत बढ़ा सम होता है बढ़काना दो पड़ेगा हमारा धर में सम करना हम करेंगे चलिए सब लोग आएंगे सबसे पहला हमारा काम होगा यहां पर निकालना पहले में आ जाएगा 54 दूसरे में आ जाएगा हंड सॉरी 154 154 प्लस 140 294 294 प्लस 300 594 594 प्लस 238 248 24 प्लस 125 949 949 प्लस 51 गोस्टू 1000 सो यहां मेरा टूडल फ्रीक्वैंसी से मैच हो गया मतलब बोलो तरह रहा तुम्हारा काम से ही जा रहा है चलिए निकालेंगे क्यूवन सबसे पहले क्यूवन लगान यह निकालना पड़ता है यह एंबाई 4 एंबाई 4 मतलब होता है 1000 डिवाइब बैए 4 विच गोश्टू 250 तो तूटूफिफिटी उब्सवेशन किन दोन के बीच मारा एं इन दोन के बीच में विच में डेस विकांस माई एक यूवन क्लास ठीक है बैया चलिए फॉम्विला पुटाउन करेंगे क्यूवन का पूरा का पूरा क्या होता है क्यूवन इस इकॉल टू एल प्लस एन बाइफ आपन एफ आइफ आइटू सी वेर एल दिनोट लोगर बांटरी पॉइंट सेवेंटी एन बाइफ दिनोट क्लास 154 एफ ऑफ गिवन क्लास 140 इंटू क्लास लेंट 20 दने बाइया यहां तक कुछ भी मैंने मैजिकल आपके लिए छुड़ा नहीं है सेवेंटी प्लस 250 माइनस 154 154 सरी अपन एफ एफ है 140 इंटू 20 कर दोगे आपको आंसर मिल जाएगा 83.71 यह आपका आंसर आजाएगा Q1 का वैसे निकाल लेंगे Q3 जिसका फॉर्मिला दा 3N by 4 that is 3 by 250 and it goes to 750th observation 750th observation इन दोनों के बीच में आपने इस इस यह Q3 क्लास यह हो जाते है आपका Q3 क्लास फॉर्मिला डालेंगे Q3 का Q3 is equal to L plus 3N by 4 minus CFI upon FI into C where L is lower boundary point so कितना हो जाएगा 110 3N by 4 is 750 CFI of preceding class 594 FI of given class 230 into class length 20 ठीक है सर इसको सॉल्फ करना आपको आना चाहिए हमने किया 110 plus 750 minus 594 divided by 230 into class length 20 मैंने कर दिया इसको सॉल्फ करेंगे तो हमारा आसर आएगा 123.57 this is my Q3 चलिए बच्चा लोग सो यह हो गया है मेरा Q3 यह रहा लाल वाला और यह हो गया मेरा Q1 this is my Q1 अब तो आपको आता है बच्चों जैसा काम करना है सबसे पहले निकाल लेंगे QD QD का formula होता है that is Q3 minus Q1 divided by 2 Q3 था मेरा 123.57 minus Q1 था 83.71 divided by 2 करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा 19.93 this is my QD and coefficient of QD अगर मुझे निकालना है तो Q3 minus Q1 divided by Q3 plus Q1 where Q3 was 123.57 minus 8 3.71 divided by 123.57 plus 8 3.71 solve करने पे आंसर आएगा हमारे को 0.19 this becomes my coefficient of Cautile deviation और बच्चा honestly इसके साथ साथ यह टॉपिक भी समाप हुआ सच्छी मज़े की बात बता हूं आपको तो इस टॉपिक में सिर्फ बहनत मजदूर है अगर आप calculation error करोगे अगर आप कोई भी टेक्स नहीं करोगे तो यह टॉपिक आपके लिए बच्चो जैसा ठीक है थोड़ा सा presentation मेरा मत देखना आपको textual presentation करना है खुला खुला लिखो आप लोग मेरे पास एक स्क्रीन है मैं नहीं चाहता पेजस उपर नीचे टर्न करो जिससे आपको समझने में दिखकत हो इसलिए में एक ही पेज में समझा देता हूं मेरे पैन की चेंज करके बट आप शायद यह नहीं कर पाऊ तो आप थुड़ा सा इसके साथ अमारा कॉर्टाल डेवेशन का टॉपिक खतम हुआ इसके नेक्स लेक्चर में दोनों इंपॉर्टन टॉपिक आ रहे हैं और चाक्तर पूरा का पूरा फिनिश कर देंगे ठीक है बच्चा सब्सक्राइब नेक्स लेक्चर सेम पर्टिकुलर टॉपिक का एक्स् बाहे हैं